नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे नाखूनों में होने वाले फंगल इन्फेक्शन के बारे में। नाखूनों में होने वाला फंगल इन्फेक्शन कैसा दिखता है और उसका इलाज कैसे करें। नाखून का फंगल इन्फेक्शन हाथ या पैर के नाखून के नीचे एक सफ़ेद या पीले दाग की तरह शुरू होता है। धीरे धीरे नाखून का पूरा रंग खराब हो जाता है, नाखून आड़ा टेढ़ा हो जाता है और मोटा होने लगता है और आसानी से टूटने भी लगता है। वैसे इसमें ना तो कोई खुजली चलती है, ना ही कोई दर्द होता है, पर कभी-कभी सूजन आ जाती है, जलन होने लगती है और नाखूनों के अंदर दर्द भी होने लगता है। ये बीमारी एक नाखून में हो सकती है, तीन चार नाखूनों में हो सकती है या सारे नाखूनों में एक साथ भी हो सकती है। ये इन्फेक्शन पैर के नाखूनों में ज़्यादा होता है, बड़ी उम्र के लोगों में ज़्यादा होता है। जिन लोगों को डायबिटीज़, लिवर या किडनी की बीमारी हो, उन्हें भी ये इन्फेक्शन आसानी से लग जाता है। कहने का मतलब ये है कि जिन लोगों का शरीर का रेजिस्टेंस या बीमारी से लड़ने की ताकत कम हो जाती है, उन्हें फंगल इन्फेक्शन आसानी से लग जाते हैं। जो लोग सुबह शाम बंद जूते जुराब पहनते हैं और जिनके पैरों में ज़्यादा पसीना आता है और जिन लोगों के हाथ या पैर पानी में देर तक काम करने से गीले रहते हैं, उन्हें अक्सर नाखूनों में फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। हमारे नाखूनों में फंगल इन्फेक्शन ना हो, इसलिए हमें क्या करना चाहिए? अपने हाथ पैरों को अच्छी तरह से साबुन से धोकर साफ रखना चाहिए। पैरों में सूती जुराब या मोजे पहने और उन्हें रोज़ाना धोकर साफ मोजे पहने। बंद जूते उतारने के बाद जूतों को पंखे के नीचे हवा लगने के लिए छोड़ दें ताकि जूते पूरी तरह से सूख जाएं। पुराने जूतों में एंटी फंगल पाउडर डालकर पहनें और स्विमिंग पूल के आसपास सौना आदि में नंगे पैर ना घूमें। न, हमेशा चप्पल पहन के रहें, क्योंकि नंगे पैर घूमने से भी पानी के अंदर जो फंगस होती है वो पैरों में लग जाती है। ब्यूटी पार्लर में ध्यान रखें कि वे आपके नाखूनों के पेडिक्योर मैनिक्योर करने के लिए साफ औजार इस्तेमाल करें। ब्यूटी पार्लर में गंदे नेल कटर, नेल फाइल, गंदे तौलिए और इन्फेक्टेड क्रीम से अक्सर लोगों के नाखूनों में फंगल इन्फेक्शन लग जाता है। नेल पॉलिश और कृत्रिम आर्टिफिशियल नाखूनों का भी कम से कम उपयोग करें।
क्योंकि नाखूनों में खून का बहाव बहुत कम होता है, इस कारण नाखून के फंगल इन्फेक्शन का इलाज कई महीने तक करना पड़ता है और दवाइयाँ भी बहुत दिन तक लेनी पड़ती हैं। आपके नाखून में यदि इन्फेक्शन है तो आप अपना सिर खुजाएंगे या शरीर में खुजली करेंगे तो नाखूनों से इन्फेक्शन आपके सिर या आपके शरीर में लग सकता है। अगर लंबे समय तक आप इस बीमारी का इलाज नहीं करेंगे तो नाखून पूरी तरह से ख़राब होकर झड़ जाते हैं। नाखूनों के फंगल इन्फेक्शन का इलाज करने के लिए आपको नाखून पे लगाने वाली क्रीम, मेडिकेटेड नेल पॉलिश और उसके साथ-साथ दवाइयाँ भी खानी पड़ती हैं। पहले अपने नाखूनों को छोटा-छोटा काट लें, अच्छी तरह से उसको काट लें और फिर खूब अच्छी तरह से नाखूनों को फाइल कर लें, नेल फाइल से नाखून को फाइल कर लें। फिर गर्म पानी में नमक डालकर 15 से 20 मिनट तक अपने हाथ या पैर जहाँ पे इन्फेक्शन है उसको सोक करें। उसके बाद हाथ या पैर को पोंछ कर सुखा लें और माइकोनाजोल या कीटोकोनाजोल या कोट्राइमाजोल क्रीम को अच्छी तरह से नाखून के अंदर इस तरह से रगड़ के लगा लें। रात को सोने के पहले ये ज़रूर करना चाहिए ताकि दवाई का असर पूरी रात भर रहे आपके नाखूनों के ऊपर। आप अपने नाखूनों पे सिक्लोपिरॉक्स नेल पॉलिश भी रोज़ाना सात दिन तक लगा सकते हैं। सात दिनों तक रोज़ एक के ऊपर एक परत सिक्लोपिरॉक्स नेल पॉलिश की लगाते जाइए और उसके बाद सात दिनों के बाद नाखून को अच्छी तरह से नेल पॉलिश रिमूवर से साफ करके दोबारा सात दिन उसको लगातार अपने नाखूनों पर लगाइए। ये कम से कम छः महीने तक आपको करना होगा या तब तक करना होगा जब तक अंदर से पूरा नाखून नॉर्मल ना निकल आए। लगाने वाली दवाइयों के साथ-साथ खाने की दवाइयाँ जैसे टर्बिनाफिन, ग्रिसियोफिल्विन या आइट्रोकोनाजोल 6 से 12 हफ्ते तक आपको खानी होगी। ये सब चीज़ें साथ करने से इन्फेक्शन ठीक हो जाता है और अंदर से नॉर्मल नाखून निकलने लगता है। तो दोस्तों, जो नाखूनों का फंगल इन्फेक्शन है वो आपके नाखूनों में फंगस का एक तरह का घर है और उसको आप अपने शरीर में जहाँ पर भी हाथ लगाएंगे या खुजाएंगे तो उससे आपके शरीर में उस जगह पे फंगस इन्फेक्शन हो सकता है। तो इसका इलाज आपको ज़रूर करना चाहिए। आशा है आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है। कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे ज़रूर पूछिए, मैं आपको अच्छे से अच्छा जवाब देने की कोशिश करूँगी। Thank you.